आज हम बात करेंगे कि किस तरह से कोरोना संकट को मजभी रंग दिया जा रहा है उसे धार्मिक उन्माद में धार्मिक नफरत में तब्दील किया जा रहा है कम से कम आज जब हम और आप बात कर रहे हैं एक बात बहुत साफ हो गई है कि सत्ता सरकार और सत्ता प्रतिश्ठान अपनी नाकामी को छुपाने के लिए पूरी तरह से एक नए दुश्मन की तलाश में है पहले वह दुश्मन चीन के रूप में सामने आया चीन बुरा है चीन के खिलाफ मेसेजेस की भरमार हुई उसके बाद जो गरीब कामगार मजदूर वापस जा रहे थे घरों की तरफ लोट रहे थे वे दुश्मन नंबर वन बने और आज की तारीख में अब दुश्मन बन जैसा कि आप तक अब तक खबर पहुच चुकी होगी लेकिन फिर से हम एक बार सिलसिलेवार ढंग से आपके साथ रखना चाहते हैं कि क्या हुआ दिल्ली के निजामदीन मरकज में जो की एक से पंद्रा मार्श तक दिल्ली में हुई मरकज यानि जमावडा निजामदीन मरकज में एक से पंद्रा तारीख तक जो मरकज था जो गैधरिंग थी उसमें तकरीबन दो हजार लोग थे अलग अलग देशों से लोग आये हुए थे मलेशिया से इंडोनेशिया से और देश के अलग अलग राज्यों से लोग यहां यह एक रूटीन एक्सेसाइज है जो तबलीकी जमात करता है इसके बारे में अलग अलग धंग से जानकारी आप तक पहुची हैं कुछ चीजें जो बहुत एहम हैं जो मैं आपके साथ बिलकुल खुल के रखना चाहती हूँ उन पर आपका ध्यान देना बहुत जरूरी है उससे ऐसा लगता है कि तबलीकी जमात के इस मरकज में जो लोग आये थे वे जान बूच कर खुद को कोरोना से ग्रसित कर रहे थे और पूरे देश के लिए एक संकट खड़ा कर रहे थे जो सरासर जूट है बेबुनियाद है और धार्मिक नफरत पर आधारित सोच का नती ठी और सबसे बड़ी बात, देश में जो लोग विदेश से आये, वे सब अधिकारिक तौर पर वीजा पर आये और केंद्र सरकार की जानकारी में आये यहाँ पर जो तस्वीर पेश की जा रही है कि लोग छुपे हुए थे, लोगों को छुपा के रखा गया था, मानो केंद्र सरकार, मोधी सरकार और अमिश्शा की सरकार इतनी बिचारी कमजोर है कि उसे पता ही नहीं चल पाया, कि जो लोग वीजा से आए हैं ये कहा हैं इस पूरे मरकज के बारे में खत्रे की घंटी सबसे पहले तब बजी, जब इसमें शामिल हुए, 60 साल के एक शक्स की कश्मीर में मौत हो गई, वे यहां से लोटके कश्मीर गए थे, और उसके बास से लेकर अब तक यहां सिलसिला जारी है, कि यहां पर जो लोग आये थे, उ उनकी मौत होना और इस तमाम के बारे में आप तक जानकारियां पहुच रही हैं, एक बास साफ है कि जो मरकज था, यहां पर कोरोना से ग्रसित लोगों की संख्या थी, एक हो सकती है, दो हो सकती है, और इसके बाद फैलाव हो सकता है, आज की तारीख में दिल्ली में घंग हैं कि यह नहीं होना चाहिए था, किसी की भी मौत किसी को भी कोरोना से ग्रसित नहीं होना चाहिए, लेकिन जो बहुत एहम सवाल है, कि जो कोरोना से पीडित है, क्या वही दोशी है, क्या उसे ही दोशी है, क्या उसे ही दोशी है, क्या का संकट जब देश में चल रहा था, शिवराज सिंग चोहान को मुख्यमंत्री बनाया गया पूरा कपूरा समारो हुआ क्या हमने उसका विरोध किया नहीं तिरूपती से लेके वैशनो देवी तक में लोग जा रहे थे क्या हमने इसकी विरोध किया नहीं आप कह सकते हैं कि यहां से कोई भी कोरोना की खबर नहीं आई ठीक बात है लेकिन लॉगडाउन तो था देश में और लॉगडाउन आज की तारीक में भी देश में है सवाल यह है कि इस तरह से धर्म से जोड़ कर जिस तरह की नफरत पहलाई जा रही है आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि टीवी चैनल लगातार 24 घंटे एक धर्म को बकायदा कोरोना का प्रचार करने वाले धर्म के तौर पे प्रसारित कर रहे हैं अगर यह नफरत का वायरस इसी तरह से फैलता रहा तो निश्चित तोर पे कोरोना से जंग लड़ने से पहले हम नफरत के वायरस से मारे जाएंगे हार जाएंगे हम और यहाँ पर जो मरकज ने बयान जारी किया जो स्टेट्मेंट जारी किया वो इस समय आप स्क्रीन पर देखेंगे उसे हम क्रमवार ढंग से आपके सामने रखना चाहेंगे क्योंकि कहीं से भी कोई कंफ्यूजन जिसे फैलाने की बहुत कोशिश हो रही है ना रहे सबसे बड़ा कंफ्यूजन यह बताया जा रहा है कि इस मरकज इस गैदरिंग के बारे में सरकारों को पता नही जिस समय प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने जनता कर्फ्यू एनाउंस किया उस दिन यह बंद था और उसके बाद से इनके बयान के मताबिक लोगों को घर भेजने का इंतजाम किया जाने लगा 21 मार्श की राज से ट्रेने कैंसल होने लग गई फिर भी करीब 1500 लोगों को घर पेजा गया और इसके बाद बच गए मर्कज में निजामुदीन मर्कज में एक हजार लोग और इसके बाद से लेकर आज की तारीक तक यानि 30-31 मार्श तक मर्कज के लोग लगातार यहां प्रशाशन से पुलिस से यह रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उन्हें कर्फ्यू पास दिये जाएं बहुत से लोग यहां फसे हुए हैं जिन्हें वापस घर जाना ज़रूरी है 24 मार्श को SHO निजामोदीन एक नोटिस भेचते हैं इसके जवाब में मर्कज फिर बोलता है कि एक हजार लोग हैं यहां पर जिसमें विदेशी नागरिक भी हैं और उन्हें इस समय बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है और इसी दिन SDM से दुबारा मर्कज कहता है कि उसे 17 गाड़ियों का कर्फ्यू पास चाहिए यह हम पहले भी मांग चुके हैं और हमें दिया जाना चाहिए इसके बाद 25 मार्श को एक मेडिकल टीम आती है जाच होती है और मेडिकल टीम वापस चली जाती है 26 मार्श को इस प्रेस रिलीज के अनुसार वह बताते हैं कि उन्हें SDM ऑफिस बुलाया गया वहाँ DM से भी उनकी मुलाकात हुई और फिर इन्होंने कर्फ्यू पास के लिए रिक्वेस्ट की जिस पर कोई एक्शन नहीं हुआ 27 मार्श को इस मरकज में जो लोग थे उसमें से 6 लोगों की तबित गंभीर होती है बिगड़ती है मेडिकल जांच के लिए लोग आते हैं 28 मार्श को SDM और World Health Organization विश्व स्वास संगठन के लोग आते हैं 23 लोगों की जांच होती है उन्हें राजीव गांधी कैंसर अस्पताल में दाखिल कराया जाता है 28 मार्श को ASP लाश्पतनगर नोटिस भेशते हैं और वह यह कहते हैं कि मर्कज गाइडलाइन का उलंगन कर रहे हैं 30 मार्श को अचानक ही सोशल मीडिया पर एक ही धंकी खबरें शुरू हो जाती हैं जिसको बाद में बाकी जो TV चैनल से में दिखाना शुरू करते हैं कि किस तरह से निजामुदीन मर्कज में कोरोना से ग्रसित लोगों को छुपा के रखा गया है और इसके बाद जो हाल होता है जिस तरह की अफवाएं हमारे सामने आती हैं जिस तरह का प्रचार हमारे सामने आता है वह तो बिल्कुल दूसरे ढंका ही परिद्रिश पेश करत है इसके बाद दिल्ली सरकार हरकत में आती है वहाँ पर बोला जाता है कि इनके खिलाफ एफ आई आर हो सवाल यहां इसके पक्ष में या उसके पक्ष में होने का नहीं है सवाल यहां पर यह है कि अगर इस मरकज में कुछ लोग कोरोना से ग्रसित थे तो उनको सही समय पर इलाज मिलना आज भी बहुत जरूरी है सवाल हमारा सबसे बड़ा है कि अगर यह मरकज जिसमें 2000 से अधिक लोग थे क्या केंद्र सरकार को इसके बारे में पता नहीं था क्या राज सरकार को इसके बारे में पता नहीं था सरकारों के पास जब जानकारी पहुच रही थी तब वे सरकारे क्या कर रही थी और उन्हें इस्थिती को स्पष्ट करने के लिए कम से कम यह बताना चाहिए कि किस अधिकारी ने क्या किया इस बारे में हमने बातचीत की समाजिक कार्यकरता और अनह संस्था से जुड़ी शबनम हाश्मी से 1981 में जब मैंने अपने एक्टिविजम की शुरुआत की तो निजाम-दीन बस्ती में मुस्लिम लड़कियों को पढ़ाना शुरू किया था और उस वक्त सबसे बड़े मेरे दुश्मन जिनको मैं मानती थी वो तबलीगी जमात थी क्यूंकि बहुत ही कंसरवेटिव एक बलके मैंने उनके कंसरवेटिव एक्टिव को हमेशा चैलेंज किया है लेकिन आज की तारीख में जो तबलीगी जमात पे हमला हो रहा है उसको मैं बहुत स्ट्रॉंगली कंडेम करती हूँ क्योंकि ये बिल्कुल साफ है कि जिस वक्त मोधी सरकार चारों तरफ से घिर गई पैदल चल-चल के उनको घरों पे वो जा रहे थे और जिस तरह उन पे स्प्रे किया गया उस पे जो एक आउट्रेज था पूरी सुसाइटी में उसको डाइवर्ट करने के लिए एक ये नया पूरा तबलीगी जमात का इनोंने बखेडा खड़ा किया है ये बात हम क्यों नहीं शुरू हुई थी एरपोर्स पे और जिस बात जिस प्रोग्राम की बात हो रही है वो ओफिशल लॉगडाउन से पहले हो चुका प्रोग्राम ओफिशल लॉगडाउन के बाद अगर किसी ने प्रोग्राम किया होता और उस वक्त ये सारी चीज़े उठाई गई होती तब प्रोगी जमात ने ओफिशल सारे फेपर्स रिलीज की ये हैं उन्होंкой किस दिन पुलिस को लिखा किस दिन उनोंने गाडियां मागी किस तरह उन्होंने अपनी जखा खाली करवाई और जो लोग वहा फसे रह गए उनको किस बहुतारा भेजा जाए उसके लिए वो लगतार अपील कर रहे थे तो ये जो फसे रह जाने वाले लोग और छुपे रह जाने वाले लोग ये जो पूरा वुकैबलरी का नाटक हो रहा है जो हमेशा करती है राइट विंग कि किनी लोगों को आप कहते हैं छुपे हुए थे और किनी को आप कहते हैं, वह फसे हुए थे, आप किसी विक्टिम को फसे होने के बदले, आप उसे ये कहें कि वो जानबूच के चुपा हुआ था, या किसी का सर फिर गया है, क्या जो जानबूच के करोना वाइरस फैलाएगा, इस तरह की बातें जो हैं, ये बहुत ही घटि इस तरह की हो, 23 मार्श तक तो आपकी पार्लिमेंट चल रही थी, आपकी पार्लिमेंट के अंदर लोग बैठे थे, जो पार्टिस अटेंड कर रहे थे, तो आप किस तरह से आप किसी तबलीगी जवान पर आप कह रहे हैं, कि जो उनका जो प्रोग्राम था, जो आपके एक और बहुत एहम खबर जो अपने आप में बहुत रोचक है और बहुत से तार इस खबर के साथ जुड़े हुए हैं वह खबर जब लॉकडाउन की घोशना हुई 24 मार्च को उससे करीब 24 गंटे पहले की है इस खबर को प्रकाशित किया कारवा वेबसाइट ने बहुत विस सकाराथमक खबरों की अपेक्षा करते हैं यह सकाराथमक खब्रे कहां से आती है क्यों आती है इनके पीछे की जो राजनीती है यह Beck में सामने आती है मारे सांगे जो वेबसाइट है उसमें बताया गया है कि 24 मार्च से त्थीक 24 घंटे पहले प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने एक एहम बैठक की यह बैठक की 24 संपादकों के साथ 24 पत्रकारों के साथ जो अलग-अलग समु के मालिक भी हैं या संपादक हैं पिरिंट इलेक्ट्राणिक दोनों अगर अखबारों के नाम ले तो तमाम प्रमुक अखबार जिसमें इंडियन एक्स्प्रेस, दे हिंदू, टाइमस ओफ इंडिया, पंजाब के इसरी तमाम अखबार हैं और यहाँ पर प्रधान मंत्री ने यह जो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए बैठक की देड़ घंटे यह बैठक चली और इस बैठक में प्रधान मंत्री ने अपील की कि लॉकडाउन के जरीए उस दौरान नकारात्मक खबरें ना आएं ऐसी खबरें आएं जो बहुती उत्साह वर्धन वाली हों ताकि कोरोना के खिलाफ लड़ाई अच्छे धंग से लड़ी जा सके यहां आप भी सोच रहे होंगे कि इसमें बुरा क्या है कई संपादों को ने यह जो वीडियो कॉन्फरेंसिंग वाली बैठक थी इसमें अपने फोटो भी ट्वीट की बकाइदा खुद बताया कि किस तरह से प्रधान मंतरी जो एक नोट पैड लेकर और कलम लेकर बैठे हुए हैं पत्रकार उन्हें सलाह दे रहे हैं और वो नोट कर रहे हैं बहुत दिल्चस्प नजारा था यह मेरा जो सवाल आपके साथ है यहां पर कि इसके बात क्या होता है क्या पत्रकारों की जिम्मेदारी एक पी आर एकसेसाईस की है क्या पत्रकारों की जिम्मेदारी सरकार को सही और गलत के बारे में बताने की है या सरकार का जो कदम है उसकी विवेचना करने की है या जनता किस तरह से उस फैसले से पीडित है खुश है यह बताने की है अगर पहले ही हम सोच ले किसी खबर के बारे में कि हमें पॉजिटिव खबरे देनी है और इसमें आप देखेंगे कि तमाम पत्रकारों ने जो संपादक हैं और मालिक हैं उन्होंने खुद बढ़ चड़ के बताया कि इसे हम इस तरह से पॉजिटिव ढंग से दिखा सकते हैं यह खबर अपने आप में यह बताती है कि लॉकडाउन से पहले और कोई तैयारी प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने की हो या ना की हो एक बास साफ थी कि उन्होंने जो पियार एक्सेसाइज है मीडिया को किस तरह से मैनेज करना है और मीडिया में किस तरह की खबरे आनी चाहिए इसे तैय कर लिया इसी की वज़ा आप देखेंगे कि किस तरह की खबरों की कवरेज हो रही है जब मजदूर सडक पर उतरते हैं जब रोटी की बात करते हैं जब भूक से बिलबिलाते हुए रोते हैं तब मीडिया के लिए वह बड़ी खबर नहीं बनती क्यों क्योंकि वह पॉजिटिव खबर नहीं है वह एक निगेटिव खबर है यहां निगेटिव खबर वह हो जाती है जो जनता के सीधे सीधे दुखदर्दों से जुड़ी हुई खबर होती है इस तरह का जो exercise है मुझे लगता है कि बेहत चिंतनी हैं और कम से कम मीडिया की च दिखाई दे रहा है खोश खबर के इस एपिसोड में बस इतना ही बना रहेगा हमारा और आपका साथ देखिए लाइक करिए शेयर करिए खोश खबर ताकि सच को जिन्दा रखने की हमारी जो कोशिश है वह जिन्दा रहे और जादा से जादा लोगों तक पहुशती रहे शुक्रिया